एक मित्र पूछते हैं, मैं सदा दूसरों से तुलना करता हूँ और ईर्ष्या मुझे अक्सर अपनी चपेट में ले लेती है, इससे बाहर निकलने का रास्ता बताएँ।
बाहर निकलने का रास्ता बहुत आसान है, अपने गुणों की पहचान, दूसरे के गुणों की पहचान। ऐसा है, अलग-अलग हैं और हर व्यक्ति असाधारण है, अद्वितीय है, यूनिक है और अतुलनीय है। और चूँकि अतुलनीय है इसलिए तुलना हो ही नहीं सकती। मैं मैं हूं, आप आप हैं, तीसरा व्यक्ति तीसरा व्यक्ति है। आज तक मेरे जैसा व्यक्ति न दुनिया में हुआ है, ना है और न कभी होगा। तो तुलना कैसे संभव है? तुलना, कंपैरिजन हमारी बुनियादी बीमारी है। फिर उससे ईर्ष्या पैदा होती है, ईर्ष्या अंततः द्वेष में ले जाती है, अहंकार में ले जाती है। सावधान, तुलना ही मत करो। दूसरा व्यक्ति भी यूनिक है, वह भी असाधारण है, वह भी अतुलनीय है। हम सब बिल्कुल अलग-अलग हैं, कभी कुछ रिपीटिशन नहीं होता, तो तुलना हो कैसे सकती है? और तब आप ईर्ष्या की गिरफ्त से बाहर निकल आएंगे।
गीता अध्याय चौदह में त्रिगुण के पार जाने हेतु साक्षी भाव के जागरण को ही मूल्य दिया गया है। क्या भगवान श्री कृष्ण की दृष्टि में समस्त योग प्रक्रियाएं व्यर्थ हैं?
योग प्रक्रियाओं का, ध्यान विधियों का, समस्त प्रकार की साधनाओं का यही उपयोग है, यही मूल्य है कि करते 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 एक दिन पता चल जाए कि यह व्यर्थ है। याद रखना, यह भी कर करके पता चलेगा। भगवान बुद्ध ने छह साल तपस्या की, घनघोर तपस्या की, तब जाके पता चला कि तपस्या व्यर्थ है, त्याग व्यर्थ है। बिना किए पता नहीं चलेगा, हमको लगता रहेगा बड़ी सार्थक बात है। तो मैं कहूंगा योग की सारी प्रक्रियाएं, ध्यान की सारी विधियां और जितने प्रकार के तंत्र मंत्र जंत्र, ज्ञान योग, सांख्य योग, राजयोग इत्यादि जो कुछ भी हैं, इन सब की व्यर्थता पता चल जाती है कर करके। और याद रखना, हमारे भीतर वो जो अहंकार है वो कर्ता भाव है। जिस क्षण हमें पता चलता है कि क्रिया ही व्यर्थ है तो कर्ता भाव भी व्यर्थ हो जाता है। उस दिन अचानक निरअहंकारिता घटित होती है, असली बात घट गई। तो दुनिया में है लोग कोई धन प्राप्त करके अमीर बन के सिद्ध करना चाहते हैं अहंकार को कि मैं कुछ हूं, कोई ऊंचे पद पे शक्तिशाली बन के राजनीति करके बताना चाहते हैं कि मैं कुछ हूं, कोई ज्ञान इकट्ठा करके, कोई त्याग इकट्ठा करके। याद रखना, त्याग भी इकट्ठा होता है।
मैंने इतना त्याग किया, मैंने इतनी तपस्या की, मैंने इतनी ध्यान पद्धतियां की। सब प्रकार से अहंकार ही सिद्ध होता है, बढ़ता है। और जब तक अहंकार है तब तक प्रभु से मिलन असंभव है। तो योग पद्धतियों से भी, समस्त प्रकार की साधनाओं से अहंकार मजबूत होता है, लेकिन करना ही पड़ेगा, अन्य कोई शॉर्टकट नहीं है। कर कर के पता चलेगा कि यह फिजूल है, और जिस क्षण ये पता चलेगा कि व्यर्थ है, वो क्रियाएं तो खो जाएंगी, बाहर और भीतर कर्ता भाव अहंकार विलीन हो जाएगा।
एक साधिका पूछती हैं, मैं साधना करना चाहती हूँ, कहाँ से शुरू करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, मार्गदर्शन करें।
अभी और यहीं से शुरू करो। अभी मुझे सुन रही हो, साक्षी भाव से होश पूर्वक सुनो, एक डबल एरोड कॉन्शियसनेस। मेरी आवाज भी सुन रही हो और यह स्मरण बना रहे कि कौन सुन रहा है, यह श्रोता, भीतर की चेतना क्या है, उसके प्रति भी होश बना रहे। अभी तुरंत ही साधना शुरू हो जाएगी। जो भी करना है वो हमेशा अभी और यहीं, हियर एंड नाउ से ही शुरू होता है। ठीक है।
विचार और भाव में क्या अंतर है?
एक दोहे में कहता हूं, दो पंक्ति में, भाव प्रकृति ने दिए, भीड़ ने दिए विचार, शब्दों के अंबार ने उठा दी एक दीवार रे बंधु, उठा दी एक दीवार। भाव प्रकृति प्रदत्त हैं, छोटे बच्चे के पास भी हैं, लेकिन भीड़ ने, परिवार ने, समाज ने, शिक्षा प्रणाली ने, इन सब ने हमको विचार दिए, शब्द सिखाए। ये हमने नॉलेज एक्युमुलेट की है। कोई बच्चा लेके नहीं आया था, किसी बच्चे को कोई भाषा नहीं आती थी, वो सब बाहर से दिए गए हैं। तो भाव और विचार, इनको अच्छे से समझ लो। भाव प्रकृति प्रदत्त है, प्रभु की देन है। विचार समाज की देन है, शिक्षा की देन है। और ये शब्दों का जो अंबार लग गया है, इससे एक दीवार खड़ी हो गई। यह ज्ञान की दीवार हमें परमात्मा से तोड़ती है, क्योंकि यह हमें अपने भाव जगत से ही तोड़ देती है। जैसे जैसे विचार बढ़ते जा रहे हैं, लोग ज्यादा बुद्धिजीवी, मस्तिष्क केंद्रित होते जा रहे हैं, शिक्षा का प्रचार प्रसार होता जा रहा है, वैसे ही वैसे भावुक लोगों की कमी होती जा, जा रही है। हृदय बिल्कुल उपेक्षित हो गया है। दोनों में बड़ा भेद है। एक शब्दों से निर्मित है विचार, भाव निशब्द है। ठीक है।
यदि सात्विक कर्म भी बंधन है तो सत्वगुण का फल सुख, ज्ञान और वैराग्य क्यों कहा गया है?
सत्वगुण के जो परिणाम हैं वे तीनों भी बंधन हैं। इस बात को खूब अच्छे से समझ लो। सत्वगुण ऐसा बंधन है कि बड़ा लूज बंधन, आसानी से तोड़ सकते हैं। एक लोहे की जंजीर थी तमस, उसकी तुलना में थोड़ा कम था रजस, और सत्वगुण का बंधन ऐसा है, एक रस्सी है, आसानी से काटी जा सकती है, लेकिन है तो बंधन भी। तो सत्वगुण के जो फल हैं, सुख, ज्ञान और वैराग्य, ये भी बंधन बन सकते हैं। सुख की एक खूबी है कि अटैचमेंट पैदा होता है, हम खुद ही उसको छोड़ना नहीं चाहते। जैसे रजोगुणी को दुख मिलता है तो दुख में एक विकर्षण का तत्व है, वो हमें दूर हटाता है कि छोड़ो, ये उसकी पॉजिटिव क्वालिटी है। हम खुद ही दुख से दूर जाना चाहते हैं, लेकिन सुख से कौन दूर जाना चाहता है? तो सत्वगुणी का जो सुख है वो बंधनकारी हो जाता है। दूसरी बात है ज्ञान, ज्ञान भी बंधनकारी हो जाता है। ज्ञान को तो हम आभूषण समझते हैं, वो हमें बंधन जैसा लगता ही नहीं। और वैराग्य वो हमारे अहंकार का पोषक बन जाता है कि मैं ऐसा कोई साधारण संसारी नहीं हूं, अरे बैरागी हूं, विरक्त उत्पन्न हो गई है मेरे भीतर, वो अहंकार बन जाता है। और अहंकार किसी भी वजह से हो, बंधन तो बंधन ही है। तो सत्व गुण भी बंधन है और उसके तीनों जो फल हैं वे भी बंधनकारी हो सकते हैं। ना समझ के लिए हर व्यक्ति बंधन बन जाता है और समझदार के लिए वो छुटकारे का उपाय भी हो सकते हैं।
एक मित्र पूछते हैं, अगर भगवान शिव और आदि शंकराचार्य के अनुसार सब जादू जैसा मायावी और असत्य है, तो फिर इस झूठी सृष्टि से प्रेम कैसे संभव हो?
इस प्रकार का सवाल बारंबार मेरे पास आता है। एक दोहा सुनिए। दुनिया नहीं झूठी बंधु, मिथ्या हमारी दृष्टि है, जैसी हमारी सृष्टि हो वैसी दिखती सृष्टि है, वैसी दिखती सृष्टि है। जैसी हमारी दृष्टि हो वैसी दिखती सृष्टि है, वैसी दिखती सृष्टि है। हम जैसा चश्मा लगा लेंगे जिस रंग का, वैसी दुनिया दिखने लगेगी। जब कहते हैं झूठ है, मायावी है, असत्य है, तो वे कह रहे हैं कि हमको जैसी दिख रही है वो झूठ है। ये पेड़ पौधे झूठ नहीं है, ये नदी और पर्वत झूठ नहीं है, ये चाँद सितारे झूठ नहीं है, ये मनुष्य झूठ नहीं है, लेकिन हम जिस ढंग से उन्हें देख रहे हैं, हमारा मन उन पर कुछ प्रोजेक्ट कर रहा है और हम अपने ही प्रक्षेपण को, प्रोजेक्शन को देख रहे हैं, वो निश्चित रूप से झूठ है। आप सिनेमा टाकीज में बैठे फिल्म देख रहे हैं, फिल्म का पर्दा झूठ नहीं है, लेकिन आपको तो पर्दा दिख ही नहीं रहा, आपको तो उस पर चल रही रंग बिरंगी कहानी नजर आ रही है जो कि बिल्कुल झूठ है, और यह आपके प्रोजेक्टर के द्वारा प्रोजेक्ट की गई है। तो जब कहते हैं संसार माया है, तो याद रखना किस संसार की बात कर रहे हैं। हमारे मन रूपी प्रोजेक्टर ने जो कहानी प्रक्षेपित की है वो माया है। जागो, चेतो। हमने अपने सपनों को, अपनी कामनाओं को, अपेक्षाओं को, महत्वाकांक्षाओं को संसार के पर्दे पर आरोपित कर दिया। हाँ, वो जो संसार का पर्दा है वो झूठ नहीं है, वह तो सत्य है।
एक मित्र ने पूछा है, कहते हैं कि आत्मा अंश है परमात्मा का, तो फिर इंसान भी भगवान की तरह सर्वज्ञ क्यों नहीं हो सकता?
सबसे पहले तो यह समझ लें कि सर्वज्ञ का अर्थ क्या है। एक चुटकुला याद आ गया। मुल्ला नसरुद्दीन एक छोटे से गांव में रहता था और वहां का एकमात्र डॉक्टर था। डिग्री वगैरह तो नहीं थी, पहले कहीं कंपाउंडर का काम करता था, फिर कंपाउंडर का काम छोड़कर वो गांव में आ गया और डॉक्टर का काम करने लगा। फिजिशियन का काम भी करता था, सर्जन का काम भी करता था, सब कुछ करता था, इकलौता डॉक्टर। फिर एक बाहर से कोई डॉक्टर आया, वो बड़ा सुपर स्पेशलिस्ट था। उसने आके अपनी क्लिनिक खोली, उसने बाहर बड़ा बोर्ड लगाया, कान नाक गला विशेषज्ञ, ईएनटी सर्जन। नसरुद्दीन ने सोचा ये तो खतरा हो गया, मेरी दुकान चलनी बंद हो जाएगी। तो उसने गांव के सारे लोगों को बुलाया और कहा कि देखो ये जो नया विशेषज्ञ आया है ना, ईएनटी सर्जन, इसकी पहले समझ लो बात क्या है। मैं जो हूं, मैंने एक साल में पढ़ाई पूरी की थी, क्योंकि एक साल में मेरा कोर्स खत्म हो गया, मैंने सब कुछ जान लिया। ये जो सज्जन अभी आए हैं, इन्होंने पहले पांच साल में एमबीबीएस किया, लेकिन मेडिकल कॉलेज के जो प्रोफेसर थे उन्होंने कहा कि नहीं, तुमको और पढ़ना होगा। फिर इनसे एक करोड़ रुपया डोनेशन लेके इनको और तीन चार साल पढ़ाया, सर्जरी पढ़ाई। फिर इनसे कहा कि नहीं, तुम पूरे शरीर की भी सर्जरी मत करना, सिर्फ कान नाक गला बस इतना ही करना, इससे ज्यादा नहीं। इनको ये डिग्री दी है, तुम ईएनटी स्पेशलिस्ट हो, इसके अलावा कुछ और इलाज मत करना। तो इस आदमी को बहुत कम आता है। अब तुम लोगों की मर्जी उनसे इलाज कराना हो कराना, मुझे तो सब कुछ आता है। विशेषज्ञ का क्या अर्थ होता है? जो छोटे से छोटे विषय के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानता है। हो सकता है भविष्य में ईएनटी स्पेशलिस्ट भी ना हो और सुपर स्पेशलिस्ट हो जाए, सिर्फ कान का स्पेशलिस्ट अलग, नाक का अलग, गले का अलग। हो सकता है उसमें भी फिर और सुपर सुपर स्पेशलिस्ट हो जाएं, बाएं कान का अलग, दाहिने कान का अलग। हो सकता है भविष्य में ज्ञान इतना बढ़ता जा रहा है, एक व्यक्ति सब कुछ जान ही नहीं सकता। तो विशेषज्ञ का अर्थ है the one who knows more and more about less and less.
कम से कम के बारे में जो ज़्यादा से ज़्यादा जानता है। इसका लॉजिकल कंक्लूजन क्या होगा? The one who knows everything about nothing. कुछ सालों पहले मैंने एक फिजिक्स की किताब पढ़ी, आधुनिक फिजिक्स की किताब, उसका टाइटल था समथिंग कॉल्ड नथिंग। नथिंग के ऊपर मोटी किताब, सुपर स्पेशलिस्टों की। अब समझो सर्वज्ञ का क्या मतलब है। सर्वज्ञ का मतलब सब कुछ जानने वाला। विशेषज्ञ का ठीक उल्टा इसका अर्थ हो जाएगा the one who knows nothing about everything. गौर से समझना, विशेषज्ञ जो है he knows everything about nothing. सर्वज्ञ का अर्थ है the one who knows nothing about everything. तो सर्वज्ञ किसी चीज का विशेषज्ञ नहीं है, ठीक उल्टा विशेषज्ञ का। तो पहले तो आप अपने सर्वज्ञ की धारणा सुधार लें, फिर यह प्रश्न अपने आप ही विदा हो जाएगा।
एक साधिका पूछती हैं, कृपया बताएँ कि जीवन शक्ति को ऊर्ध्वगामी करने की तकनीक क्या है?
बहुत आसान है, सदगुरु ओशो की किताब है कहे कबीर दीवाना। मैं आपसे निवेदन करूँगा कि इसका पांचवा प्रवचन आप पढ़िए अथवा सुनिए। ओशो की समस्त किताबें ओशो फ्रेगरेंस की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं और ओशो की सारे ऑडियो प्रवचन ओशो वर्ल्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं, तो आप इसको सुनिए। पांचवें प्रवचन में मूल बंध की चर्चा आती है। कबीर साहब उसका जिक्र करते हैं कि मूल बाँध के गगन में अर्थात सहस्त्रार में सारी ऊर्जा समाधि समा जाती है। ओशो ने उसकी पूरी विधि विस्तार से समझाई है कैसे उसको करना, और जीवन शक्ति के ऊर्ध्वगमन की सबसे सरल टेक्निक यही है, मूलबंध ध्यान विधि।
धन्यवाद गुरुदेव। आप सभी मित्रों का इस प्रश्नोत्तर चर्चा में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।